अल्पाधिकार से संबंधित पिछले वीडियो में हमने देखा कि किस प्रकार से एक अल्पाधिकारी अपने लाभ को अधिकतम करने के लिए दो प्रकार के कार्टेल का सहारा लेते हैं। एक पार्टी कार्टेल जो होता है उसे केंद्रीकृत कार्टेल कहा जाता है और दूसरे प्रकार का जो कार्टेल होता है उसे बाजार सहभागी कार्टेल की संज्ञा दी जाती है। इसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस प्रकार से अल्पाधिकारी अपने लाभ को केंद्रीकृत कार्टेल के माध्यम से अधिकतम करते हैं। इसके लिए हम एक मैथमेटिकल प्रश्न ले रहे हैं जिसमें देखिए दो firm है ए और बी, जिनका मांग फलन है पी बराबर hundred minus zero point five x, x बराबर है X one plus X two, total cost one है बराबर फाइव एक्स वन और टोटल कॉस्ट टू है zero point five X two. तो कार्टेल मार्केट में संयुक्त लाभ अधिकतम कहाँ पर होगा, कितनी कीमत ली जाएगी और अलग-अलग लाभ उन दोनों फर्मों को कितना होगा और उत्पादन कितना होगा, इसका डिसाइड करना है। तो देखिए लाभ अधिकतम करने के लिए पाई बराबर दोनों का लाभ हम जोड़ेंगे, pi one plus pi two, तो पाई बराबर हो जाएगा total revenue one minus total cost one plus total revenue two minus total cost two. तो यहाँ देखिए ये है हंड्रेड। तो देखिए पहले हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी, P बराबर है hundred minus zero point five x, तो P बराबर हो गया hundred minus zero point five x का मान रख दिया X one plus X two, तो P बराबर हो गया hundred minus zero point five X one minus zero point five X two. इसको अब हम यूज करते हुए टोटल रेवेन्यू दोनों का लिखेंगे, टोटल कॉस्ट दोनों का लिखेंगे। तो यहाँ देखिए हम बात करते हैं, ये आपको समझाने की दृष्टि से लिखा है। अब देखिए पहले वाले का टोटल रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू इसको एक्स वन से गुणा करेंगे तो यहाँ होएगा पाई बराबर ये हो जाएगा hundred X one minus zero point five X one का square minus zero point five X one X two. हमने क्या किया, जो P आया था, P आया था हमारा hundred minus zero point five X one minus zero point five X two, इसमें एक्स वन का गुणा किया और पहली कॉस्ट है five X one plus T R two के लिए इसमें एक्स टू का गुणा करेंगे तो आएगा hundred X two minus zero point five X one X two minus zero point five X two square और फिर minus zero point five X two square. ये क्या किया, ये हमने दोनों का टी आर और टी सी लिखा है। क्लियर। ये देखिए ये फर्स्ट वाला टी आर है, यहां से यहां तक टी आर वन, ये टी सी वन, फिर ये वाला टी आर टू है, क्या है ये टोटल रेवेन्यू टू और टोटल कॉस्ट टू।
तो ये एक बार और लिख देता हूँ, पाई बराबर पहला हुआ hundred x one minus zero point five x one का square minus zero point five x one x two, इससे फाइव एक्स वन पहली लागत घटाई। अब इसमें हंड्रेड एक्स टू, इसमें देखिए hundred x two x one minus zero point five x one x two minus zero point five x two का स्क्वायर हो जाएगा और ये दूसरा वाला एक्स टू का स्क्वायर। ये हमने टी आर और टी सी लिखा है, वापस लिखा है एक बार। तो अब देखिए पाई हंड्रेड में से फाइव गया तो आएगा ninety five x one, okay, minus zero point five x one का स्क्वायर माइनस, देखो x one x one x one x two दोनों मिलकर एक्स वन एक्स टू बच गए, ये वाला और ये वाला, प्लस हंड्रेड एक्स टू है, ये दोनों जुड़कर हो गए माइनस का एक्स टू स्क्वायर। क्या किया, इन दोनों को जोड़ दिया और इन दोनों को जोड़ दिया। अब देखिए del pi by del x one के सापेक्ष अवकलन करें तो आएगा नाइन्टी फाइव माइनस ये हो जाएगा एक्स वन और ये हो जाएगा एक्स टू। ये देखो ये एक्स टू है इसलिए जीरो, क्योंकि हम जो आंशिक अवकलन कर रहे हैं वो आंशिक अवकलन हम एक्स वन के सापेक्ष कर रहे हैं, तो ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, इसमें से एक्स वन हो गया तो एक्स टू बचा और इसका ही हो गया। और del square pi by del x square वापिस एक्स वन के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो माइनस वन आएगा। इसका मतलब हमारा एक समीकरण हो गया 95 minus x one minus x two. दूसरा हम कर रहे हैं del pi by del x two, x two के सापेक्ष अवकलन करें, इसमें है ही नहीं, इसमें है ही नहीं, ये बचा minus x one plus hundred minus two x two, और इसका सेकंड अवकलन करेंगे del square pi by del x square two, तो आएगा माइनस का टू नेगेटिव। तो यहाँ दूसरा समीकरण क्या आया, टू एक्स टू, दूसरा समीकरण आया ये हंड्रेड प्लस का था, ठीक है, तो ये दूसरा समीकरण आएगा आपका टू एक्स टू बराबर हंड्रेड माइनस एक्स वन, तो एक्स टू बराबर पचास minus one by two x one. ये दूसरा इक्वेशन, पहला आया x one plus x two is equal to ninety five और दूसरा आपका समीकरण आएंगे hundred x one plus two x two, दोनों। अब देखिए दोनों को हम सॉल्व करते हैं, पहला इक्वेशन हमारा है ये वाला, x one plus x two बराबर नाइन्टी फाइव। दूसरा यहाँ से हम लें, इसको यहाँ से उठा लें डायरेक्ट, तो ये आएगा x one plus two x two बराबर hundred, x one plus two x two बराबर हंड्रेड। ये दोनों समीकरण आ गए। अब देखिए क्या करेंगे, सॉल्व करते हैं, कंपैरिजन करते हैं, माइनस माइनस माइनस, तो माइनस का एक्स टू बराबर माइनस का फाइव, यानी एक्स टू का मान कितना आ गया फाइव। तो यहाँ और एक्स वन प्लस फाइव बराबर नाइन्टी फाइव, तो एक्स वन बराबर नाइन्टी फाइव माइनस फाइव, तो एक्स वन बराबर आ गया आपका नाइन्टी। दो चीज़ आ गई, एक्स वन का production आ गया नाइन्टी, एक्स टू का production आ गया फाइव, दोनों का उत्पादन आ गया। तो ये देखिए संयुक्त लाभ अधिकतम कहाँ होगा, कीमत क्या होगी, उत्पत्ति की मात्राएं क्या होगी। अब दो चीज आ गई एक्स वन और एक्स टू। अब हमको प्राप्त करनी है कीमत, तो हमारे यहाँ x बराबर होता है x one plus x two, तो x बराबर हो गया नाइन्टी प्लस फाइव, तो x बराबर हो गया नाइन्टी फाइव। कीमत है जी हंड्रेड, कीमत दे रखी hundred minus zero point five x, तो कीमत हो गई hundred minus zero point five या नाइन्टी फाइव रख देंगे तो कीमत हो जाएगी hundred minus forty seven point five, तो कीमत आ गई फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। ये एक और चीज़ आ गई, P बराबर फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। अब इसके बाद हम बात करते हैं लाभ की। दोनों का संयुक्त लाभ भी निकाल लेते हैं, अलग-अलग लाभ भी निकाल लेते हैं। तो ये सारी चीज़ आ गई। अब देखिए लाभ, पहले का लाभ निकालते हैं, पाई वन बराबर T R one minus T C one, तो टी आर वन क्या हुआ, hundred x one minus zero point five x one square minus zero point five x one x two minus five x one. ये देखिए ये वाला, तो पाई वन हुआ ninety five minus zero, sorry ninety five x one minus zero point five x one square minus zero point five x one x two. तो पहले का लाभ हो जाएगा नाइन्टी फाइव को हम ninety five minus zero point five ninety five का square minus zero point five ninety five गुणा फाइव, ये हुआ नब्बे पच्चीस।
चार सौ पैंतालीस बारह पॉइंट पाँच, दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच। तो पहले का लाभ आ जाएगा बयालीस पचहत्तर। तो पहले का लाभ आ गया बाई वन, पाई वन बराबर बयालीस पचहत्तर। दूसरे का लाभ पाई टू बराबर आ जाएगा hundred x two minus zero point five x one x two minus zero point five x two square, और ये कॉस्ट घटाएंगे zero point five x two square. तो दूसरे का लाभ हो जाएगा हंड्रेड गुणा five minus zero point five ninety five गुणा फाइव माइनस ज़ीरो पॉइंट, ये पूरा एक्स टू हो जाएगा ना, तो फाइव का स्क्वायर, तो आएगा फाइव हंड्रेड तो प्लस का ninety five multiply five multiply point five दो सौ बारह पॉइंट पाँच माइनस ट्वेंटी फाइव, तो आएगा दो सौ बासठ पॉइंट पाँच, ये आएगा टू सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। तो पाई टू हो जाएगा टू सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। देखिए पाई टू निकालने के लिए क्या किया, hundred x two minus zero point five x one x two minus zero point five x two square ये, और ये कॉस्ट वाला zero point five x two square, दोनों पॉइंट पॉइंट करके केवल एक्स टू बच गया, और एक्स टू का मान फाइव है तो फाइव का स्क्वायर हो गया। तो एक बार वापस इसको करके देखते हैं, तो पहले वाला आया फाइव हंड्रेड, उसके बाद नाइन्टी फाइव, सॉरी पहला वाला फाइव हंड्रेड, फिर ninety five multiply five multiply point five, ये नेगेटिव दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, two thirty seven point five minus twenty five, दो सौ बारह point hundred x two, okay, तो ये तो फाइव हंड्रेड हुआ। फिर point five multiply ninety five multiply five दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, और थर्ड वाला जो है वो ट्वेंटी फाइव हुआ, तो ये आपका हो जाएगा टू हंड्रेड, फाइव हंड्रेड आपका प्लस का हुआ, two thirty seven point five minus का हुआ और ट्वेंटी फाइव माइनस का हुआ, तो दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच आएगा।
तो इस प्रकार से अगर हम कुल लाभ को भी निकालना चाहें पाई, तो भी इसमें निकाल देंगे, पाई बराबर होता है pi one plus pi two, तो पैंतालीस सौ पच्चीस आ जाएगा। तो पाई अगर आप निकालना चाहेंगे तो आएगा pi one plus pi two. इस प्रकार से देखिए अगर कार्टेल की स्थिति होती है तो हम दोनों का लाभ अधिकतम कर सकते हैं, जैसे कि अल्पाधिकारी मॉडल में किया जाता है। तो आपको जब अगर ये पूछा जाए, देखिए सवाल हमने वही लिया है hundred minus zero point five x, अगर आपसे कार्टेल के बारे में पूछा जाए तो आपको क्या करना है, जब कार्टेल आपसे पूछा जाए तो आप क्या करेंगे, पाई कुल लाभ का अधिकतम करना है तो pi one plus pi two को जोड़ दीजिए, फिर इसका प्रथम अवकलन शून्य करिए। तो इस प्रकार से आपको पता चल जाएगा, आप निकाल पाएंगे कि पहले उत्पादक के द्वारा कितना उत्पादन किया जाएगा, दूसरे उत्पादक के द्वारा कितना उत्पादन किया जाएगा और दोनों की रेट क्या रहेगी और दोनों के अलग-अलग लाभ क्या रहेंगे और बाजार का कुल लाभ क्या रहेगा। तो मैं समझता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आप समझ पाए होंगे कि किस प्रकार से एक अल्पाधिकारी अपने लाभ को अधिकतम कर सकता है। धन्यवाद।